Hey guys, welcome back in my new video. तो गाइस आप लोगों की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी इंस्टाग्राम के डी एम से लेके यूट्यूब के कमेंट सेक्शन तक कि setup tour वीडियो कब आने वाली है। तो गाइस फाइनली आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि कैसे मैं अपनी वीडियोस को शूट करता हूं, किस तरह से उन्हें मैं एडिट करता हूं और क्या मेरा सेटअप है। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को पूरे एंड तक देखना। एंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's get started. तो गाइस ड्राइंग करने के लिए एंड drawing videos को शूट करने के लिए ये मेरे पास एक ड्राइंग टेबल जिस पर मैं काफी टाइम तक ड्राइंग कर पाता हूँ। तो गाइस वैसे तो इस टेबल का कलर व्हाइट है, बट मैंने इसके ऊपर ये एक मैट बिछा रखा है जो कि वुडन टेक्सचर की तरह लगता है एंड वीडियो में भी काफी ज्यादा अच्छा लगता है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं अपने सेटअप की, जहां पर मैं ड्राइंग करता हूँ एंड drawing videos को भी शूट करता हूँ। तो गाइस टेबल की लेफ्ट साइड पर आपको ये मेरा ओवरहेड वीडियो रिकॉर्डिंग स्टैंड देखने को मिल जाएगा, जो कि वैसे तो एक माइक स्टैंड है बट इसको मैं ओवरहेड वीडियोस रिकॉर्ड करने के लिए यूज करता हूं एंड काफी अच्छे से टॉप व्यू से ड्राइंग वीडियो शूट कर पाता हूं।
तो गाइज आप लोग इस स्टैंड का यूज करके आपकी drawing videos को क्लोजअप से भी रिकॉर्ड कर सकते हो, क्योंकि ये काफी अच्छे से एडजस्ट हो जाता है।
तो गाइस इसी साइड पर आपको ये मेरे व्हाइट कलर के वायरलेस हेडफोन्स देखने को मिल जाएंगे, जो कि मैं ड्राइंग के टाइम पर म्यूजिक सुनने के लिए यूज करता हूं या फिर वीडियो एडिटिंग के टाइम पर भी इनका यूज कर लेता हूं। तो गाइस इसी साइड पर आपको ये एक एक्सटेंशन देखने को मिल जाएगा जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है because काफी देर तक वीडियो शूट करनी होती है एंड ड्राइंग भी करनी होती है, तो साथ के साथ फोन भी चार्ज होते रहते हैं एंड लाइट्स के प्लग भी इसी में लग जाते हैं। तो गाइस इन सब के आगे मैं अपने ड्राइंग पेपर को रखकर ड्राइंग करता हूं और साथ ही साथ अपनी ड्राइंग की वीडियोस भी शूट करता हूं। तो गाइस टेबल की राइट साइड पर आपको देखने को मिलेगा मेरा ये पेंसिल स्टैंड, जिसमें कि सारे वो मटेरियल्स हैं जो भी मैं अपनी ड्राइंग्स में डेली यूज करता हूँ। तो गाइस ड्राइंग वीडियो में लाइट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, तो लाइटनिंग के लिए वैसे तो मेरे इस रूम में दो लाइट्स हैं बट टेबल के ऊपर मैंने लेफ्ट एंड राइट साइड पे दो एक्स्ट्रा लाइट लगाई हुई हैं जो कि सॉफ्ट लाइट की तरह हैं एंड इन दोनों को ही मैंने टेबल पर अच्छे से अटैच कर रखा है एंड इन दोनों को ही मैंने एक प्लग से कनेक्ट करके रखा हुआ है। तो ये दो लाइट्स तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वीडियोज में। तो गाइस वैसे तो मैंने अपने इस टेबल पर ये दो लाइट्स लगा कर रखी हैं बट अभी मैंने यहाँ पर एक रिंग लाइट भी लगा कर रखी है, तो ये मेरा भी कंप्लीट drawing videos के लिए लाइटनिंग सेटअप है। तो गाइज मेरे सेटअप में मेरे पास दो ट्राइपॉड्स हैं। सबसे पहले तो है गाइज ये एक बड़े साइज का ट्राइपॉड जिसके ऊपर मैं रिंग लाइट को लगाता हूँ एंड इसका यूज करता हूँ। और गाइज ये मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगता है क्योंकि ये काफी बड़ा है एंड इसकी हाइट अराउंड सिक्स से सेवन फीट तक है, तो ये काफी अच्छा लगता है मुझे।
तो गाइस इसी के साथ मेरे पास ये एक छोटा ट्राइपॉड है जो कि काफी फ्लेक्सिबल है, तो व्लॉगिंग के लिए काफी बढ़िया होता है। तो गाइस वैसे तो मैं इसका उतना ज्यादा यूज नहीं करता, बट ये काफी छोटा सा है, हैंडी है, तो ये थोड़ी बहुत वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए काफी बेस्ट होता है। तो गाइस सेटअप के नीचे ड्राइंग टेबल में कुछ ड्रॉर्स हैं जो कि मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूं। तो गाइस सबसे पहले तो है ये एक बड़े साइज का ड्रॉर जिसके अंदर मैं अपने सारे ड्राइंग पेपर्स को रखता हूं। तो ये काफी बड़े साइज का ड्रॉर है, तो काफी बड़े साइज के ड्राइंग पेपर्स भी इसमें काफी इजीली आ जाते हैं। तो गाइस इसी के साथ आपको ये एक छोटे साइज का ड्रॉर देखने को मिलेगा जिसमें मैं अपने कुछ ड्राइंग मटेरियल्स को रखता हूँ।
तो गाइज अभी मैं आपको इस ड्रॉर को ओपन करके दिखा देता हूँ। तो गाइज इस ड्रॉर के अंदर सारे वो ड्राइंग मटेरियल हैं जो कि मैं कभी कभी यूज करता हूँ। जैसे कि इस बॉक्स में कुछ लीड्स हैं जो कि मैकेनिकल पेंसिल्स में डलती हैं, तो इन्हें भी मैं कभी कभी चेंज करता हूँ। और गाइज इस बॉक्स के नीचे यहाँ पर ये कुछ टिश्यू पेपर्स हैं एंड मेरा फिक्सेटिव स्प्रे है। एंड गाइज फिक्सेटिव स्प्रे के साथ ही यहाँ पर मेरी सारी टेप्स हैं जो कि मैं कमीशन आर्टवर्क्स को पैक करने के लिए यूज करता हूँ।
तो गाइज इसी ड्रॉर के नीचे इस जगह पर मैं अपनी सारी डिस्प्ले बुक्स को रखता हूँ या फिर मैंने जितनी भी ड्राइंग्स बनाई है उन सबको मैं इसी जगह पर रखता हूँ। तो गाइज इस जगह पर मैंने अपने कुछ ड्राइंग मटेरियल्स भी रखे हैं जो कि मैं कभी कभी यूज करता हूँ। तो गाइस टेबल के नीचे एक खाली जगह है जहां पर मैंने अपना एक ये बैग रखा हुआ है जिसमें मेरी सारी वीडियो इक्विपमेंट्स हैं।
तो गाइस ये एक बैग है जिसके अंदर मैं अपनी सारी वीडियो से रिलेटेड इक्विपमेंट्स को रखता हूं। तो गाइस इस वाले बैग के अंदर आपको इस तरह के काफी सारे मोबाइल फोन होल्डर माउंट देखने को मिल जाएंगे जो कि ट्राइपॉड पे माउंट होते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर मैं अपना ये छोटा फ्लेक्सिबल ट्राइपॉड भी रखता हूँ क्योंकि ये भी मैं कभी कभी यूज करता हूँ। तो गाइस यहाँ पर ये मेरे पास एक बोया का बी वाई एम वन का लेपल माइक भी है जो कि काफी पॉपुलर माइक है। तो गाइस इस माइक से काफी अच्छी वॉइस क्वालिटी मिल जाती है एंड इसको भी मैं इसी बैग में रखता हूँ। तो गाइस इसी के साथ मेरे पास एक पुराने टाइप का कैमरा है जो कि अभी फिलहाल मैं यूज तो नहीं करता, बट हम लोग इसे यूज कर सकते हैं क्योंकि ये अभी भी वर्किंग कंडीशन में है। तो बस गाइस यही कुछ इक्विपमेंट्स हैं वीडियो से रिलेटेड जो कि मैं अपने इस बैग में रखता हूँ।
तो गाइस ये तो है मेरा टेबल, बट अब हम लोग बात कर लेते हैं अपनी चेयर के बारे में। तो गाइस यहाँ पर ये मेरे पास एक चेयर जो कि काफी कंफर्टेबल है एंड इस पर बैठकर मैं काफी देर तक भी ड्राइंग कर पाता हूँ। तो गाइज अब मैं आप लोगों के कुछ क्वेश्चंस के आंसर कर देता हूं, जैसे कि मैं किस तरह से अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड करता हूं, किस तरह से उन्हें मैं एडिट करता हूं। तो गाइज वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए तो मैं अपने फोन का ही यूज करता हूं। मेरे पास दो फोन्स हैं, एक फोन से देखकर मैं ड्राइंग करता हूं एंड एक फोन का यूज करके मैं उसकी वीडियो को रिकॉर्ड करता हूं। तो गाइज फोन से वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए जो मैं ऐप का यूज करता हूँ उस ऐप का नेम है बेस्ट कैमरा ऐप, जो कि काफी बढ़िया ऐप है। मैं वन ईयर से उसका यूज कर रहा हूँ। तो गाइज वीडियोस को एडिट करने के लिए मैं KineMaster and Power Director app का यूज करता हूं। तो बस गाइज यही मेरा एक छोटा सा सेटअप है जहां पर मैं ड्राइंग करता हूं एंड drawing videos को रिकॉर्ड करता हूं। तो I hope आपको मेरा सेटअप पसंद आया होगा एंड I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो गाइज वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पे नहीं होते यार चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लेना। तो गाइज आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो जाओ जाके मुझे फॉलो कर लो। एंड गाइज यार मैं मिलता हूं आप सभी लोगों से एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।